जैसे कि आपने request करा था nifty next 50 के बारे में बात करेंगे detail से बात करने ही कोशिज करेंगे basically जानेंगे nifty next 50 क्या है इसका composition किस तरीके से है फिछले 10 से 15 साल में इसने किस तरह performance भी है nifty versus nifty 50 को next 50 को अगर आप compare करते हैं तो competitively किसका पलड़ा थोड़ा भारी रहता है और इसके हो कि दे रहें पैसा लगाने के लिए क्या इसने पैसा लगाना चाहिए कि नहीं चाहिए यह सारे सवालों के जब्द आज की वीडियो में होने वाले वीडियो बहुत जादा इंटर्स्टिंग है इसलिए पूरी वीडियो को देखें और अगर थोड़ा भी अच्छा लगें तो प्लीज चनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, आगे शेर करें, जिससे कि मुझे होसला मिलता है, कोई सवाल हो, तो आप बेजी जग पूछ सकते हैं, ताकि हमारी आपस में नॉलिज इंक्रीज हो सके, अब सीधी बात आती है कि Nifty Next 50 क्या है, देखिए, शेर मार्केट के अंदर में number of companies के stocks listed रहते हैं, जिसमें से देश की सबसे बड़ी जो 50 company है, जो national stock exchange में listed है, वो Nifty 50 को part बनती है, पर उनके बाद में, जो Nifty 50 के बाद में, जो next 50 जो companies होती है, जो काफी अच्छी है, growth potential अच्छी है, आपकी large and mid cap companies के अंदर में कापी सारी है, तो आप उसमे अगर opportunity देखते हैं, कि आपको लगता है बड़ेगा अच्छा, तो वो है Nifty next 50, और यह बड़ा exciting section है, आपके stock market के अंदर में, बहुत exciting indices है, क्योंकि यह एक ऐसी companies का portfolio है, बुके बोल सकते हैं, आप उसमें, कि जो growth potential काफी अच्छा रखते हैं, यह large नहीं है, विल्कुल जै और के next में Nifty 50 का part बन सकते हैं, बहुत ही जल्दी, तो इनकी growth potential बहुत अच्छे है, लेकिन यहाँ पर एक downside है, कि जब माजार में पिटाई पड़ती है, तो सबसे ज़्यादा पिटाई, सबसे कम पिटाई Nifty 50 पड़ेगी, और वो जितने होता है na hierarchy के साब से बड़े पर का पारी आती है, तो यह competitively बहुत अच्छा बढ़ता है, इसको numbers के साथ में देखेंगे आज की वीडियो में, अब सीधे बात आती है कि निक तु नेक 50 के अंदर में आगा composition को चेक करने कोश करने हैं, तो किस तरीगेगा, देकि यह भी financial services से heavy section है, यहाँ पे approximately 29% की weightage financial sectors की है, consumer goods, यह बड़ी अच्छी बात है कि consumer goods की weightage 27% की है, और यही हमार को थोड़ा सा सांती देता है दिल के अंदर में, क्योंकि जो future है हमारा आज की तारिक में, consumption sector से सबसे पहले growth आने की अमीद है आपको, और यहाँ पे देखे, pharma sector की weightage 14.08% की है, तो आप समझ सकते हैं कि इस पीर बहुत अच्छी है recovery की, तो यह आपको एक positive point देता है इसमें काम करने के लिए, अब इसके अंदर में बात करूँ कि nifty next 50 के अंदर में, top companies कौन सी है, nifty next 50 के अंदर में अगर में बात करता हूं, सबसे जो बड़ी company है, वो avenue supermart के अंदर में आती है, जो retailing sector से, इसकी weightage nifty next 50 के अंदर में लगवग 5,6% के राउंड की है, devis laboratory pharmaceutical companies बहुत प्यारी company है, बहुत अथा रन दिखा दिया भी current में, 4.58% की weightage है इसकी nifty next 50 के अंदर में, फिर आपका आता है HDFC life insurance, insurance sector से है 4.52%, सब को पता है कि पूरे देश में आजकल हर तरगे के insurance चलते हैं, तो इसमें यह जो HDFC life insurance है, एक premium companies में आती है, 4.52% का डावर इंडिया की जो company है, यह 4.27 consumption sectors में से आजाती है, आपकी personal care बोल सकते हैं इसको, SBI life insurance की जो weightage है आपके पास में, वो 4.15% की है, ऐसे ऐसे लंबार जनरल insurance, लेकिए insurance sector है इसके अंदर में, तो यहाँ पे 3.98% है, pretty light industries, यह chemical sectors म में से आती है, बहुत प्यारी company है, आप इसका stock भी लेके purchase कर सकते हैं, बहुत अच्छा returns देगा, यहाँ पे 3.59% की returns है, गोद्रेज consumer product limited, premium company personal care के अंदर में, 3.17% की weightage, लुपीन limited pharmaceutical companies, once again 3.09% आजकल market में चल रहा है, call gate, आपका इतना बड़ा नाम है, personal care में से आता है, 3% क की weightage, मैं top 10 बता जिया, top 20 आपको list आपने share कर देता हूं, top 50 भी आप easily available कर सकते हैं, यह मेरा बताने का था कि इस sectors की जो companies है, यह कोई छोटी companies नहीं है, एक काफी बड़े नाम है market के अंदर में, बस यह होता है, कि asset valuation के विसाफ़ से, मतलब जो market capitalization के हिसाफ़ से, top 50 से touch नी 50 को, आपका consumption sector से यह भी लगातर बीट कर रहा है, तो आप समझ सकते हैं कि क्या potential है, इसके अंदर में, अब सीधा इसके बात आते हैं, कि मैं पहले आपको data बता दूँ, nifty 50 का, कि किस तरह से इसने over the period of time compare करा, mutual funds की detail देने से पहले, आप nifty 50 को, next 50 को, थोड़ा समझने की को करते हैं, nifty next 50 का, पहले मैं आपको details share करता हूँ, अगर आप यहाँ पर देखेंगे, तो मैंने क्या कराया, year on year के उसमें details ले लिए, cut date लिए, जैसे हमने 2004 से start कर रहा हूँ, जहाँ पर 4394 का indices की value थी, 31 December 2004 को, जो आज की तारीख में 27 मही के, अगर मैं date लेता हूँ, कल का, क्लोजिंग का, तो 23,089, 23089 थी, अगर मैं इसको, absolute terms में growth को अगर मैं check करों तो 525%, मतलब 525%, लगब 5 गुने से ज़्यादा आपका पैसा बन गया है, पिछले 15 साल के अंदर में, 15 साल में आपका 5 गुना पैसा बनता है, तो आप इसको competitively लगा सकते हैं, 5-3-15, मतलब आप सकते हैं, तो लगबग, हर 3 साल के अंदर में, मतलब 15 साल के अंदर में, जैसे आपका पैसा 5 गुना बन रहा है, तो हर 3 साल में आपका पैसा double करने की opportunity रखता है, यह, nifty, next 50, तो यहां पे आपको चाहिए सबसे बड़ा patience, तो इसके लिए मैंने देखो, बड़ अची कोशि काफी सारी तरीके होते हैं, नंबर्स को रिपरजेंट करने के, बहुत सिंपल पैटन दखा कि अगर हम हर साल की closing की खेकर लेते हैं, 35 जनवरी की, और पिछले साल के संग में compare करते हैं, तो आप देखेंगे, अगर इसका एक block बनाए, मैंने 3-3 साल के हिसाब से, तो सबसे न है, year on year के साब से अगर आप लेके चलते हैं, इसके बाद में अगला block देखते हैं, 2009, 10 और 11 वाला, यहां पर देखें, बहुत important है देखने के लिए, 2008 की जो महामंदी आई थी, जो 2009 में आपको हिट करा, 8 से सुरू के 9 के बीच में, तो उसमें approximately 58% market गिरी थी, यह सबसे important block है देखने के लिए, आपकी market लगबग 58%, पैसा आधा हो गया था, जिनके एक लाक रुपे थे, उनके account में सिर्फ 40,000 रुपे की value रह गए थी उस period of time में, लेकिन अगले साली, इन्होंने recovery, 136% की recovery मारी वहां से, जो best है किसी भी indices के अंदर में अगर आप compare करेंगे, और उसका अगला साल average रहा, जहां पर 9.31% की average रही उसकी, तो 87% का एक block था, तीन साल के अंदर में अगर आप देखें, जो growth आया है, वियर और को compare करतें, एड करेंगे तो, इसके बाद में एक थोड़ा सा tough time आया हमारी market के अंदर में, 2012 से 2014 का, जहां पर annual जो growth रही, नेगेटिव मे में रही, 2012 में 10 पर का dip था, उसके अगले साल अच्छी recovery करी, 2013 में 25% का आपको positive दिया, फिर minus 2% को overall 12% ही आपकी growth हाई इस quarter के अंदर में, मतलब इन 3 साल के period में, लेकिन उसका आगला जो spirit है, 2015 से 17 के बीच में आप देखेंगे, approximately 83% का आपको positive side मिला है, आप numbers को देखिए, percentage को दिए, किस तरह से ये perform कर रहा है, time period में, और यहीं पर आप देखते हैं कि 2018 से 20 का जो time period है, वहाँ पर फोड़ा सा स्लोई से इसकी growth रही है, फिर भी 24% की approach growth दिये, year on year अगर मैं compare करता हूं, absolute time में 525% की growth है, अगर 2005 से अगर आप compare करते हैं, आज तक के time period में, अगर जल् to 50 ने कैसा करा, 2004 से 8 के block के बीच में, 106% की growth बहुत अच्छी competitively अगर आप मानेंगे, 2009 से 11 के बीच में approximately 38% की growth थी, ये भी ठीक है, लेकिन 2012 से 14 में जब वहाँ पर growth कम होई तो यहाँ पर भी same reflection आएका, 11% की approximately रही आपकी growth, 2015 से 17 के बीच में, 44% की growth रही आपकी, और 2018 से 20 क के बीच में approximately 37% की growth रही, और overall अगर मैं 15 साल की period में nifty 50 की performance देखों, तो यहाँ पर आपकी जो performance रही है, 452% मतलब लगबग 4 गुना पैसा करा रहा है, तो यहाँ पर आपको तीन साल का time period लग रहा था, यहाँ पर आपको approximately 4 साल का time period लग रहा है, पैसे को double करने के लिए, nifty 50 के competitively अगर आप इसको देखते हैं, तो इसने काफी अच्छी performance दी है, अगर मैं overall neck to neck दोनों को compare करता हूं, तो आप month on month year on year performance देख सकते हैं, कब इसने ज़्यादा अच्छा करा है, कब इसने कम अच्छा करा है, तो इसमें भी आपको number सच्छे का से दिखाई देंगे, अ overall मैं जाओंगा, तो एक जो साल था, मेरा 2010 का, जहां पर इसने approximately 66% की additional growth दी थी, nifty 50 के competitively, जिसकी वे से overall इसका अगर मैं slot दिखता हूं, तो इसकी performance अच्छी है, जब भी कोई अच्छे साल आते हैं, जहां पर growth की opportunity ज़्यादा है, तो वहां पर nifty next 50, nifty 50 के competitively अच्छा आप इस चीज़ को समझा सकते हैं, छोटी companies में growth ज़्यादा आती है, growth potential ज़्यादा होता है, तो यह large और mid-cap companies का एक bookie है, जहां पर growth opportunity आपको बहुत अच्छी मिलती है, इस चीज़ को समझीए, हमारा जो सबसे बुरा worst period of scenario था जब पिछले 2-3 साल थे, वो बीच चुके है अभी current year में काफी अच्छी dip आई है, approximately अगर हम 6 महिने के अंदर भी देखते हैं, तो यहां पर हमारा को 20-22% की growth अभी हो, dip आई दिखाई दे सकती है, लेकिन अब इससे बहुत ज़्यादा गरावट की आप उम्मीद नहीं कर सकते हैं, यहां से recovery की उम्मीद करी जा सकते है जब recovery की उम्मीद कर रहे हैं, तो nifty 50 में आएगी, तो nifty next 50 में भी आएगी, और जब आएगी तो nifty 50 के competitively, nifty next 50 के अंदर में आप growth potential को ज़्यादा expect कर सकते हैं, अब बात आती है कि कौन से जो funds हैं nifty 50 के अंदर में available हैं, index के अंदर में जहां पर आप लगा सकते हैं, क्योंकि वहां पर जो expense ratio होती है, बहुत minimal होती है, मतलब 0.100, 0.50% से कम की expense ratio रहती है, तो ऐसे में क्या होता है कि जो आपकी trading company AMC हो गई या brokers हो गए, उनको बीच में अपने commissions नहीं मिल पाती, तो वो उसको promote नहीं करना चाहते हैं, जबकि यह सबसे safe तरीका है, एक काम करने तो इसको popular नहीं करे जाता है, अब index fund दीरे-दीरे करके popular है, जिस तरह से knowledge आई, तो अब index fund की category के अंदर में, सबसे important index थे, nifty और sensex के बार में, वो आता है, nifty next 50, तो यहां पर अभी बिल्कुल शुरुआत है, काफी बोलते हैं, पौधा उगना शुरू हुआ है, यहां प index fund है, थर्ड में आता है, आपका ऐसे ऐसे prudential, nifty next 50 index fund, और फोर्थ नमबर पर आता है, आपका IDBI का nifty junior index fund, तो यह चार index fund है, जो market के अंदर में, आज के तारीख में, अगर आप इसके charts में जाएंगे, तो आपको बहुती जारा lucrative दिखाई नहीं देंगे, यह काफी red mark में है, वो आपको negative दिखाई देंगे, क्योंकि अगर आप एक broader sense में दिखते हैं, तो यहाँ पर positive returns दिखाई दे सकती है, क्योंकि seasonal होता है, कि आपको एक season पर वो कोई चीज अच्छी जाज़ती दिखाई दें, लेकिन अगर आप universal check करें, तो यह बहुत नए fund है, 2018-2019 के time period में, यह चारों-पाचों fund start हुए हैं, जो भी आपके आते हैं, तो इस point में आपको जो returns है, जैसे कि मैंने आपको पूरा chart दिखाया था, निप्टी नेक्स विटी का, तो उसमें आपने क्या पाया था, उसमें अगर आप देखेंगे, तो जो previous 2-3 साल रहें, जैसे current year में 85% की negative return है, पिछले साल को साल तो साल compare करता हूं, तो उसे 6% की budget return है, उससे पिछले साल में 12% की negative return है, अगर पिछले 2 साल के अंदर देखोगे, तो आपको negative return 20-30% की round cumulative भी दिखाई देगी, लेकिन उससे 1 साल पीसे जाते है, तो 31% आयता, अगर आप 4 साल का एक ब्लॉक देखता आपको opportunity बता रहा हूं, कि यहां पर अच्छी opportunity है, जो लोग confidence रखते हैं कि उमीद हो सोचते हैं कि यह चोटी companies में है, अच्छा potential है, चोटी नहीं है, यह काफी बड़ी companies हैं, लेकिन big short companies के compatibility, touch नीचे रहती हैं, लेकिन उनके potential बहुत ज्यादा है, growth double होती है, risk भी हाला कि थोड़ा competitively ज्यादा होता है, पर हम जिस तरह से देखें, पिसले 2-3 साल बुरे जा चुके हैं, तो जो पिसले 15 साल का chart scenario दिखा रहा है, वो दिखा रहा है कि जब भी बुरा time आता है, उसके बाद में, आपके positive 1-2 साल बहुत अच्छे जाते हैं, और अगर अच्छे आने पाला time है, तो सबसे ज़्यादा अच्छी opportunity है, आपको next 50 के अंदर में दिखाई दे सकती है, आप यहाँ पर definitely review कर सकते हैं, wait and watch भी कर सकते हैं, आप इसको review करना चाहें, देखना चाहें, अजी पैसा लगाना चाहें, लेकिन अगर कोई यहाँ पर पैसा लगा रहा है, तो जल्दी ही कमाई के बारे मैंने सोचें, इसको long term approach देखिया, index fund होते हैं लंबे समय के लिए, जहाँ पर आप 5 से 10 साल के time period को horizon को दे, वहाँ पर आपको definitely अपना पैसा double और triple होता पर दिखाई दे सकता है, लेकिन आपको थोड़ा सा confidence रखना पड़ेगा, क्योंकि यह कैसी हैं जो धीरे धीरे चलती हैं लेकिन ग्रेज्वाली चलती हैं, और अच्छी opportunity देती हैं, तो nifty next 50 को मैंने I think cover करा है, nifty 50 के साथ में, आपको basics बता दिया है, क्यों यहाँ पर लगा जा सकता है, इसमें आपने potential देखे होंगे, year on year का chart के साथ में, आपको थोड़ा सा clarity आई ह होगी, कि इसमें लगाने के लिए एक अच्छी opportunity है, हम एक ऐसा time frame पर बैठे हुए, जहां पर market down है, growth के लिए ready है, भागने के लिए ready है, भागने के लिए ready है, भागने से पहले ही किसी चीज को अगर पकड़ लें आप, तो उससे अच्छी कोई चीज नहीं हो सकती, उम्मी